Hello students, welcome back to Ayur Aspirants. So आज हम डिस्कस करेंगे कि AIAPGET 2024 में जो चैलेंजिंग क्वेश्चंस थे वो कौन-कौन से एक्सेप्टेबल के होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपको लगा कि हाँ बोथ आंसर्स इसमें दो ऑप्शंस अवेलेबल होने चाहिए थे as, as per correct answers, कुछ था जिसमें नन ऑप्शन होना चाहिए था, तो वो सभी हम चीज़ें इसमें डिस्कस करेंगे। और देखो बच्चों, यहाँ पर जो, अ, इस वीडियो को लाने का जो, अ, रीज़न है वो ये है कि देखो बहुत सारे बच्चों ने अगर मान लीजिए ए ऑप्शन, अ, अटेम्प्ट किया है, ठीक है, लेकिन आंसर की में अगर वो बी दे रखा है तो स्टूडेंट पूरा कोशिश करेगा कि एनी how उसका जो ए ऑप्शन है उसको कहीं ना कहीं से रेफरेंस मिल जाए, लेकिन आपको उस चीज़ में नहीं जाना है, है ना। हर ऑप्शन, अ, हर क्वेश्चन आपका जो है वो चैलेंजिंग आप नहीं ले सकते हो, ठीक है। I mean her question पे आप चैलेंज नहीं कर सकते हो। एनटीए भी वही देखेगा कि स्ट्रांगली एविडेंस किसके मिल रहे हैं, तो जिसके मोस्ट एक्यूरेट, अ, एविडेंस होंगे, प्रूफ होंगे, वही जो है आप, अ, एनटीए जो है एक्सेप्ट करेगा, है ना। ऐसा नहीं कि अगर आपने 10 चैलेंज कर दिया क्वेश्चन तो टेन, 10 ही वो एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है ना। तो चलिए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे, आ, देखो क्वेश्चन 1 में आमाशय कैंसर, तो जो सी ए स्टमक है उसका कॉमनेस्ट साइट ऑफ, कॉमनेस्ट साइट पूछा गया था, तो बहुत ही, अ, कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन रहा है। मुझे लगता है इस पेपर का सबसे ज़्यादा कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन यही रहा है, है ना। तो बॉडी पाइलस एंड अग्रभाग, है ना, और क्या है मतलब अग्रभाग वही हो गया प्रॉक्सिमल पार्ट और एंट्रम, ठीक है। तो आपने जितने भी रेफरेंसेस अगर देखे होंगे जो हमारे, अ, ऑथेंटिक जो सोर्स ऑफ बुक्स हैं स्पेशली सर्जरी वाली, तो वहाँ पर आपने देखा होगा जितने भी हमारी सर्जरी की बुक्स हैं उन सभी में जो है एंट्रम में मैक्सिमम परसेंटेज बताई गई है in terms of C A stomach. Fine. देखो जैसे डेविडसन का यहाँ पर आपको रेफरेंस मिलता है तो यहाँ पर बता रखा है क्लियरली कि 50% गैस्ट्रिक कैंसर जो है एंट्रम में ही डेवलप होते हैं, ठीक है। दूसरा देखो यहाँ पर जो दास है उसमें भी यहाँ पर जो है 50% एंट्रम में ही बताया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर एक बच्चे ने शेयर किया था एसआरबी की जो मैनुअल बुक ऑफ सर्जरी है, इसमें प्री पाइलोरिक और पाइलोरिक रीजन भी बताया हुआ है, ठीक है। 65% मोस्ट कॉमन साइट है। लेकिन मैंने बताया जैसे आपको कि अगर किसी बच्चे ने वहाँ पर आंसर जो है वो पाइलोरस लगाया हुआ है, ठीक है, अगर उसने जो है ऑप्शन 2 लगाया हुआ है तो वो पूरा कोशिश करेगा कि ऑप्शन 2 जो है एनी how ठीक हो जाए, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम जो हमें, अ, सोर्सेज मिले हैं, रेफरेंसेस मिले हैं, चाहे से वो पबमेड के आर्टिकल्स हो, चाहे से वो हमारी ऑथेंटिक बुक्स हों, उन सभी में दास में हो गया हमारा, डेविडसन में हो गया, पबमेड के आर्टिकल्स में हो गया, इन सभी में जो है एंट्रम ही दिया हुआ है। इनफैक्ट 2024 की एक स्टडी हुई है रिसेंट, वहाँ पर, अ, यूरोपियन और, अ, जो हमारे ये हैं, I mean East Asian countries जो है, वहाँ पर इंसिडेंस देखा गया था सी ए स्टमक का। तो बहुत ही रिसेंट स्टडी है, वहाँ पर भी उन्होंने जो है, अ, सेव-, मोर देन 70% जो, अ, सी ए स्टमक के इंसिडेंसेस हैं वो सभी एंट्रम में ही मिले हैं उन्हें, ठीक है। ऑल्दो एक दो स्टडीज, एक दो स्टे-, स्टडीज ऐसी हैं जहाँ पर भी कंसिडर कर रहे हैं वो कि इंक्रीज हो रहा है, लेकिन जितना एज पर रिकॉर्ड मिला उन्हें वो एंट्रम ही मिला है, ठीक है।
तो antrum is the most correct answer I think, ठीक है। फिर भी अगर आप चाहो तो इसको चैलेंज कर ले, कर सकते हो, ठीक है। देखो जो बैले सर्जरी बुक है उसमें भी यहाँ पर एक रेफरेंस मिल रहा है जो अपोजिट रेफरेंस है, वो बता रहे हैं कि जो प्रॉक्सिमल पार्ट है उसमें ज़्यादा चांसेस है, अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी परसेंट चांसेस है। लेकिन प्रॉक्सिमल पार्ट एक बहुत ही वेग ऑप्शन हो गया, क्योंकि इसमें आपका जो है जो फंडस पार्ट है वो भी आ जाएगा, बॉडी का भी फिफ्टी परसेंट पार्ट आ जाएगा और जो मिड और लो इसोफेगस है उसका भी पार्ट आ जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए प्रॉक्सिमल पार्ट जो है बहुत ही ज़्यादा ब्रॉड कैटेगरी मान सकते हो। दैट्स वाई भी antrum is the most acceptable question, I mean option. Fine. दूसरा क्वेश्चन है काश्यप का। क्या बोल रहे हैं कि देखो क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना, क्या बोल रहे हैं, एज पर आचार्य काश्यप क्षीर अल्सक व्याधि is caused by which one of the following factor in child. यहाँ पर बच्चों को ये नहीं पूछ रहे हैं कि क्षीर अल्सक व्याधि जो है वो त्रिदोषजन्य है या नहीं है, वो बोल रहे हैं which one of the following factor कि किस वजह से हो रहा है, ठीक है ना। तो जब आप काश्यप संहिता देखते हैं वहां पर बताया हुआ है क्लियरली कि रेवती ग्रह से होने वाले रोग क्या है, ज्वर अतिसार से लेकर क्षीर अल्सक विसूचिका, ये सब भी बताया हुआ है, ठीक है। तो क्षीर अल्सक ही इसका आंसर होना चाहिए, I mean Revati ग्रह। सेकंड ऑप्शन जो है वही इसका आंसर होना चाहिए, क्योंकि ये जो त्रिदोषजन्य वाली जो बात है ये तो आचार्य वाग्भट ने बताई है, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में क्या पूछा है आपसे, आचार्य काश्यप का रेफरेंस पूछ रहे हैं वो, ठीक है। तो बहुत से बच्चे बोल रहे थे कि जब यहाँ पर त्रिदोषजन्य बताया हुआ है तो ये भी एक ऑप्शन जो है एक्सेप्ट करना चाहिए उन्हें। तो मेरे हिसाब से ये ऑप्शन एक्सेप्ट एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि ऑप्शन में क्लियरली मेंशन है एज पर आचार्य काश्यप, और काश्यप ने जो है क्षीर अल्सक को त्रिदोषजन्य नहीं बताया, आचार्य वाग्भट ने बताया है, ठीक है। अगर मैं आपकी प्लेस पे होती तो मैं नहीं करती इसे, ठीक है। वाई? बिकॉज आचार्य काश्यप का यहाँ पर उन्होंने क्लियरली डिफाइन किया हुआ है। अगर वो ऐसे बोलते कि आचार्य अनुसार, ठीक है, या फिर स्पेसिफाई नहीं करती कि क्षीर अल्सक व्याधि is caused by which one of the following factor, तो आंसर होता बोथ ए एंड बी, समझ गए। Now moving ahead question third, इसमें देखो ये भी बहुत कंट्रोवर्शियल uh, क्वेश्चन रहा है। इसमें क्या है, in case of insufficiency of vitamin D three the levels in the blood will be the range of nanogram per M L जो है इसकी यूनिट है, ठीक है, इस पे फोकस करना है। तो कुछ रेफरेंसेज हैं जो ऑप्शन टू के फेवर में है और कुछ रेफरेंसेज हमें मिले जो ऑप्शन थ्री के रेफरेंसेज में, ठीक है। तो ये दोनों ही ऑप्शन ठीक है और यहाँ पर हमने रेफरेंसेस शेयर करे हैं। अगर आप चाहते हो तो यहाँ पर आप आ, जब आप चैलेंज करोगे तो इनको भी आप इनकलकेट कर सकते हो, ठीक है। देखो ये जो आ, हमें सोर्स मिला है ये NIH से मिला है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ। तो उन्होंने जो रेंज बताई है वो कितनी है बच्चों, ट्वेल्व टू ट्वेंटी, है ना, लेस देन ट्वेंटी तक जो है वो बताई गई है इनएडिक्वेट अमाउंट। तो इनएडिक्वेट को आप जो है इनसफिशिएंट मान सकते हो, ठीक है ना, क्योंकि इसके बाद जो है वो एडिक्वेट की बात कर रहे हैं और इससे पहले जो है वो सीवियर डेफिशिएंसी की बात कर रहे हैं, जैसे रिकेट्स वगैरह हो रहा है, ठीक है। तो जो सेकेंड वाली जो रेंज है वो करेक्ट आंसर है। और अगर हम ये सेकंड रेफरेंस की मैं बात करूं तो ये जो है आईएपी गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग रेफरेंस मिलता है, तो इन्होंने भी क्या बताया बच्चों, इनसफिशिएंट बताया है 12 टू 20 नैनोग्राम पर एमएल, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ऑल्दो उन्होंने आंसर जो है 21 टू 29 दिया है, लेकिन 10 टू 20 जो है मोस्ट एक्सेप्टेबल आंसर है, ठीक है। तो इसको तो आपको डेफिनेटली चैलेंज करना ही चाहिए, ठीक है। इसको आप जो है आंख बंद करके डेफिनेटली चैलेंज कर देना, ओके। नेक्स्ट देखो ये वाला क्वेश्चन है हमारे पास में, क्वेश्चन 4। तो इसमें क्या है कि क्रियाकल्प से संबंधित निम्नलिखित कथनों का विचार करना है कि कौन सा जो है सही उत्तर है, ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है। तो सुश्रुत ने 5 प्रकार के क्रियाकल्प बताए हैं, है ना, तो बिल्कुल बात ठीक है। आचार्य शारंगधर ने जो है वो 7 टाइप्स के बताए हैं, तो ये भी ठीक है, उन्होंने विडालक वगैरह ऐड कर दिया। क्रियाकल्प को अकेले सुश्रुत ने वर्णन किया है, तो ये स्टेटमेंट गलत है, है ना, केवल आचार्य सुश्रुत ने नहीं बताया, बाकियों ने भी बताया है। क्रियाकल्प चिकित्सा कर्म है जिसका सुश्रुत एवं वाग्भट ने वर्णन किया है, तो ये भी ठीक स्टेटमेंट है, है ना। यहाँ पर ऐसा तो नहीं लिख रही कि केवल सुश्रुत और वाग्भट ने बताया, है ना, अगर केवल लिखते तो गलत होता स्टेटमेंट, बट सुश्रुत, वाग्भट, शारंगधर इन सबने बताया है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, क्रियाकल्प मुख्य पैरासर्जिकल कर्म है, तो ये चीज़ गलत है क्योंकि सर्जिकल और पैरासर्जिकल इन दोनों में डिफरेंस यही होता है कि सर्जिकल में तो हम शस्त्र कर्म का यूज़ करते हैं, है ना, जबकि पैरासर्जिकल में हम जो है अनुशस्त्रों का यूज़ करते हैं, है ना। और अनुशस्त्र जब हम देखते हैं तो वहाँ पे लिखा है क्या कि अनुशस्त्राणी तो त्वक सारस्पटिका इत्यादि, और लास्ट में वो बोल रहे हैं क्या, जलोका क्षार अग्नि नख इत्यादि। तो जहाँ पर हम जलोका, क्षार, अग्नि, नख इन सब का प्रयोग कर रहे हैं वो है हमारी पैरासर्जिकल, आई मीन पैरासर्जरीज, ठीक है, या फिर पैरासर्जिकल प्रोसीजर्स, ओके। तो क्रियाकल्प जो है वो पैरासर्जिकल कर्म नहीं है, ओके। तो ये हमारी स्टेटमेंट हो जाती है गलत, ठीक है। तो हमें एक ऐसा ऑप्शन ढूंढना है जहाँ पर सी और ई गलत हो, राइट, या फिर जिसमें ए, बी और डी सही हो। हम्म, तो यहाँ पर हमें जो है ऑप्शन 2 जो है वो मिल जाता है, ए, बी और डी वाला, ठीक है। तो आपको इसको चैलेंज करने की ज़रूरत नहीं है because answer की में भी ऑप्शन 2 ही दिया हुआ है और एक्चुअल में भी आंसर जो निकल कर आता है वो भी 2 ही आता है, ठीक है। तो इसको आपको चैलेंज करने की बिल्कुल नीड नहीं है। जो लोग बोल रहे हैं चैलेंज करना चाहिए वगैरह वगैरह, उन सब की बातों में नहीं आना। अगर आपने अभी तक नहीं किया है चैलेंज, I mean किसी भी क्वेश्चन पर आपने चैलेंज नहीं किया है, तो I would suggest कि इसको तो कंसिडर मत करना, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 5 पे। तो ये देखो,
अब देखो जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं तो क्या है यहाँ पर, parametric test are use to test the significance of quantitative data. बिल्कुल सही बात है। रीज़न देख लेते हैं, because the quantitative data are obtained by ranking method. तो यहाँ पर जो रीज़न उन्होंने दिया है ये गलत दिया है बच्चों, है ना। क्यों? देखो यहाँ पर आप बुक का एक रेफरेंस देख सकते हो, ये है, अ, प्रबोध येरेवर सर की बुक है, पेज नंबर 53। तो यहाँ पर क्लियरली बताया हुआ है कि ऑर्डिनल डेटा जो है, है ना, जब भी हम ऑर्डिनल, ऑर्डिनल स्केलिंग की बात करते हैं तो हम क्वालिटेटिव डेटा के लिए यूज़ करते हैं, जैसे कि माइल्ड मॉडरेट सीवियर हो गया, पुअर मॉडरेट रिच हो गया, है ना, अपर क्लास हो गया, लोअर क्लास हो गया। तो ये तो ऑर्डर जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिटेटिव डेटा के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या बताया है, क्वांटिटेटिव डेटा, हेंस जो रीज़न है यहाँ पर वो हो जाएगा रॉन्ग, एंड that's why इस क्वेश्चन को आप चैलेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है, because answer की में भी थर्ड, uh, आंसर दिया है और यहाँ पर भी, uh, जब हम रेफरेंसेस देखते हैं तो उसके अकॉर्डिंग भी हमारे पास में रीज़न हो जाता है गलत, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, ये आप इसकी एक्सप्लेनेशन लगा सकते हो, ठीक है, ये अटैच कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एज पर आचार्य चरक शुक्रनाशन इज द लक्षण ऑफ, ठीक है, शुक्रनाशन जो है वो किसका लक्षण बताया गया है? तो आंसर यहाँ पे क्या है बच्चों, अम्ल विपाक आंसर बताया हुआ है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग तो दोनों ही आंसर ठीक है, अम्ल और कटु विपाक दोनों ही आंसर बिल्कुल ठीक है, है ना। श्लोक के उसमें नहीं जाना कि शुक्र नाशन लिखा हुआ है, है ना। अगर शुक्रनाशन लिखा होता तो वहाँ पे विसर्ग दिया होता या फिर इन्वर्टेड कोमास में रखा होता, है ना, अगर कोटेशन की फॉर्म में उन्होंने देना होता। बट यहाँ पर उन्होंने सिंपली वर्ड लिखा शुक्रनाशन, तो ऐसे में जो है दोनों ही ठीक होने चाहिए, है ना। वन ऑफ द रीजन ये भी है कि जब आप इसकी जो है मीनिंग देखेंगे वाचस्पत्य में, तो नाश का जो मीनिंग है वो भी क्या है, ध्वंस होना, है ना, नाश होना, है ना, अदर्शनीय मतलब टोटल एब्सेंस हो गया, ठीक है। और ह का मीनिंग देखेंगे, है ना, तो वो भी क्या है बच्चों, नियोग हो जाना। नियोग मतलब वही सेपरेट हो गया है, मतलब शुक्र नाश। जैसे ही आप इससे मीनिंग जो है डिराइव कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर भी देखो ह के लिए क्या बताया है, अरति वृत्त, है ना, मतलब रिमूविंग कंप्लीटली जो है उसकी एब्सेंस बताई गई है। देखो यहाँ पर मोनेवर विलियम्स में जो इसकी डिराइव्ड मीनिंग है वो भी क्या है, अवॉइडिंग, है ना, डेजर्टिंग मतलब वही है कि टोटल एब्सेंस जो है वो आप शुक्र ह और शुक्रनाशन दोनों ही जो है ऑल ऑलमोस्ट सिमिलर ही मीनिंग निकल कर आते हैं। डेफिनेटली इसको तो आपको चैलेंज करना ही चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखो, which one of the following is not the cause of gynaecomastia, तो इसका करेक्ट आंसर मेरे अकॉर्डिंग तो लेप्रेसी होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर देखो एक्सप्लेनेशन है कि टेरेटोमा ऑफ टेस्टिस में तो मिलता ही है, है ना, क्योंकि हार्मोनल इम्बैलेंस हो रहा है, ठीक है। दूसरा क्या है, लिवर सिरोसिस, तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, हार्मोनल इम्बैलेंसिंग की वजह से जो है गायनोकोमेस्टिया होने के चांसेस हैं। पल्मोनरी टीबी, तो यहाँ पर देखो पल्मोनरी टीबी और लेप्रेसी दोनों में ही बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं। तो पल्मोनरी टीबी इसका डायरेक्ट रिलेशन तो नहीं है गायनोकोमेस्टिया से, लेकिन जो आप पल्मोनरी टीबी में जो आप मेडिसिन यूज कर रहे हो, है ना, उसका साइड इफेक्ट है गायनोकोमेस्टिया, समझ गए। दूसरा लेप्रेसी की अगर मैं तरफ चलूँ तो वहां पर जो है leprosy does not typically cause gynaecomastia, leprosy से गायनोकोमेस्टिया नहीं होता है, ठीक है। तो जो मोस्ट एक्सेप्टेबल आंसर है मेरे अकॉर्डिंग तो लेप्रेसी होना चाहिए, ठीक है। तो इसको आप चैलेंज कर सकते हो। नेक्स्ट देखो, असर्शन रीजन की फॉर्म में ये क्वेश्चन आया हुआ है, स्नेहपान किए हुए व्यक्ति में तुरंत शिरोविरेचन नहीं करना चाहिए, रीजन क्या है, वह कास श्वास एवं प्रतिश्याय को उत्पन्न करता है। तो जब आप चरक सिद्धि टू पढ़ते हैं, जहाँ पर पंचकर्म सिद्धि अध्याय बताया करके बताया हुआ है, जहाँ पर कॉन्ट्रा इंडिकेशन इंडिकेशन सब बताई हुई है, तो वहाँ पर शिरोविरेचन के कॉन्ट्रा इंडिकेशन बताते हैं, है ना। देखो अलॉन्ग विद रीजन क्या, तत्र जीर्ण भुक्त भय ऊर्ध्व दोष ऊर्ध्ववाहिनी स्रोतांसी आवृत्तै कास श्वास छर्दी प्रतिशाय आंजनी प्रतिशाय जनियेत। पीत स्नेह, इसका जो एक्सप्लेनेशन दिया है वो क्या है बच्चों, पीत स्नेह इत्यादि मुख नासास्राव, ये जो है करेक्ट आंसर होना चाहिए था, ठीक है। जबकि अजीर्ण भुक्त भक्त के लिए आया है कास श्वास छर्दी, ठीक है। पीत स्नेह के लिए क्या है रेलिवेंट एक्सप्लेनेशन, मुख नासा स्राव। अगर आपने पीत स्नेह पे शिरोविरेचन करा दिया तो मुख नासा से स्राव होगा। तो मेरे अकॉर्डिंग जो रीजन है वो गलत है, ठीक है। Only assertion statement one is correct, assertion correct है, ठीक है। तो ऑप्शन थ्री जो है सही है, तो इसको चैलेंज मत करना है क्योंकि आंसर की में भी यही आंसर दिया हुआ है।
और जो हमने रेफरेंस बताया उसके अकॉर्डिंग भी क्लियर हो रहा है, है ना, तो इसको चैलेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, नेक्स्ट देखो एक क्वेश्चन मिलेगा, यहाँ पे मैं क्वेश्चन को आ, रखना भूल गई हूँ। अच्छा, ये क्वेश्चन था जो महाकषाय से आया था, चरक सूत्र फोर से आया था। तो प्रजास्थापन महाकषाय से क्वेश्चन था बच्चों, है ना, प्रजास्थापनानि भवन्ति। क्वेश्चन क्या था कि इनमें से प्रजास्थापन महाकषाय में कौन सा ड्रग नहीं आता है, ठीक है। तो वहां पर ये सभी दिए हुए थे, है ना, अव्यथा शिवा ये सब दिए हुए थे, लेकिन जिसके जो ऑप्शन पे कंट्रोवर्सी हो रही है वो क्या है बच्चों, दूर्वा, है ना। अब दूर्वा जो है वो डायरेक्टली तो आचार्य चरक ने यहाँ पर श्लोक में नहीं दिया हुआ। देखो इंद्री ब्राह्मण शतवीर्य सहस्त्र वीर्य, है ना, अमोघा अव्यथा शिवा अरिष्ट वाट्य पुष्पी विश्वक्सेन कांता इत्यादि, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप आचार्य चरक द्वारा वर्णित देख रहे हैं तो वहाँ पर तो कहीं रेफरेंस नहीं मिल रहा है, लेकिन जब आप इसकी टीका में जा, जाओगे तो यहाँ पर आचार्य बता रहे हैं क्या, शतवीर्य सहस्त्रवीर्य दूर्वेई, कि दूर्वा के ही दो भेद हैं, कौन कौन से, शतवीर्य सहस्त्रवीर्य, ठीक है। तो इसका आंसर एक्चुअली नन होना चाहिए, है ना, क्योंकि वो चारों जो गिवन ऑप्शंस हैं वो सभी प्रजास्थापन महाकषाय के ड्रग्स हैं, ठीक है। तो इसीलिए आप इसको डेफिनेटली चैलेंज कर सकते हो। Fine, so this is all about challenging thing, ठीक है। तो हमने क्वेश्चंस ऐसे देखे जिसको आपको कंप्लीटली चैलेंज करना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारे क्वेश्चंस थे जो स्टूडेंट्स बोल रहे थे, जैसे वर्षा ऋतु वाला एक क्वेश्चन बता रहे थे कि वर्षा ऋतु में जो है आहार और द्रव में मधु मिलाकर खाना चाहिए, ठीक है। तो उसका रीज़न क्या है कि मधु जो है वात शाम, मतलब वर्षा ऋतु में जो जो कोप है वो किसका होता है, वात का कोप बताया गया है, ठीक है। तो वर्षा ऋतु में वैसे तो बताइए आपको कि त्रिदोष अवस्था रहती है, त्रिदोष कोप की अवस्था रहती है, है ना, लेकिन वात का कोप भी तो रहता है, है ना, त्रिदोष में भी तो वात आ ही रहा है, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से वो भी आपको चैलेंज नहीं करना चाहिए। जो चैलेंजिंग क्वेश्चन थे जहाँ पर बात हम अपनी रख सकते थे अलॉन्ग विद रेफरेंसेस, वो मैंने आपको बता दिया है। I hope so आपको वीडियो हेल्पफुल लगेगी। और जिन स्टूडेंट्स ने चैलेंज नहीं करा है, देखो अपनी तरफ से आपको हंड्रेड परसेंट देना है, आपसे आपका जो है एक क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। और अगर आपका एविडेंस ठीक दे रहे हो, अगर आप रेफरेंसेस ठीक दे रहे हो तो they will consider, don't worry about it, ठीक है। लेकिन जैसे मैंने बताया कि आपके रेफरेंसेस जो है हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक होने चाहिए, करेक्ट होने चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं हो कि वो डिफ्रेम कर रहे हो तो वो फिर गलत चीज़ है। So this was all about this video. मिलते हैं फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक में, तो उस पर बात करेंगे हम एच PSC पर, ठीक है।